नमस्कार। लाइफ में इस चीज पर कभी घमंड मत करना, कभी किसी पर कमेंट मत करना। आपने घमंड किया, आपने कमेंट किया किसी पर, तो यह भगवान का अपमान होगा, भगवान के insult होगी। और वो चीज क्या है पता है आपको? अपने रूप रंग पर घमंड मत करना, अपने रूप रंग को लेकर ऐसे मत करना कि मेरा रूप रंग मैं हूं सब कुछ। किसी दूसरे के रूप रंग को लेकर कमेंट मत करना। आप ऐसा करोगे तो यह भगवान का अपमान होगा। ध्यान रखना, आपको जो रूप रंग मिला है ना, आपकी मेहनत से नहीं मिला है, यह भगवान की देन है, यह भगवान का आशीर्वाद है आपके ऊपर जो आपको इतना अच्छा रूप रंग और अच्छी बॉडी मिली है। यह आपकी मेहनत से नहीं है। अच्छा रंग रूप और अच्छी बॉडी और अच्छी हेल्थ, भगवान का शुक्रिया अदा करना। लेकिन अगर यही आप रूप रंग को लेकर किसी दूसरे पर कमेंट करेंगे, अरे यार वो तो ऐसा है, उसका कलर ऐसा है, वो ऐसा दिखता है, उसकी नाक ऐसी है, उसकी आंखें ऐसी है, उसका चेहरा ऐसा है, उसका शरीर ऐसा है, उसकी बॉडी ऐसी है। अगर चार लोगों के साथ में बैठकर आप किसी और के ऊपर उसकी बॉडी को लेकर, उसके रंग को लेकर कमेंट करोगे ना, तो ध्यान रखना यह उस सामने वाले का अपमान नहीं होगा, यह सामने वाले की insult नहीं होगी, यह भगवान का अपमान होगा, भगवान की insult होगी। ध्यान रख लेना। इसलिए जीवन में, लाइफ में कभी किसी के रूप रंग और किसी की बॉडी हाइट को लेकर कमेंट मत करना। आप तो मजाक मजाक में कमेंट कर दोगे, लेकिन सामने वाले के दिल पर जो लगेगी ना, उस चोट का घाव आप कैसे भरोगे? नहीं भर पाओगे। और सामने वाले को तो चोट लगेगी जो लगेगी, ध्यान रखना ऊपर वाले को भी चोट लगेगी, क्योंकि ऊपर वाले ने उसको जैसा रंग रूप दिया है ना, वो भगवान ने दिया है। उसके हाथ में नहीं था कि वो मेरा अच्छा अच्छा रंग रूप करूं मैं, जो भी दिया उसको भगवान ने दिया। और आप उसकी insult कर रहे हो, आप उसका अपमान कर रहे हो, तो ये भगवान का अपमान हो रहा है, उसका नहीं हो रहा है। तो लाइफ में कभी भी अपने रंग रूप पर घमंड मत करना। आपको भगवान ने अच्छा रंग रूप दिया है तो भगवान को thank you देना, भगवान को धन्यवाद देना कि हे प्रभु आपने मुझे इस काबिल बनाया, हे प्रभु आपने मुझे ऐसा फिटनेस दी, ऐसी बॉडी दी और ऐसा रंग रूप दिया। भगवान को धन्यवाद देना। इस रंग रूप पर, इस बॉडी पर घमंड मत करना। यह कोई आपकी मेहनत नहीं है, यह कोई आपने अपने हाथ से कमाया हुआ नहीं है, यह तो सिर्फ भगवान के द्वारा मिला है। इसलिए एक बात जरूर ध्यान रखना, किसी और के ऊपर रंग रूप और उसकी बॉडी को लेकर कमेंट मत करना, वरना भगवान का अपमान होगा, भगवान की insult होगी और यह चीज का हर्जाना आपको बहुत बड़ा भुगतान करना पड़ेगा। अगर आप ये लेकर किसी के भी ऊपर कमेंट करोगे, insult करोगे, तो हो सकता है कि एक दिन आपको भी ऐसा भुगतना पड़ जाए। इसलिए ये चीज कि कभी किसी की insult मत करना, कभी किसी का अपमान मत करना, वरना आपके लिए बहुत भारी पड़ सकता है ये।